दोस्तों, बिना दूध और बिना मावा के सबसे आसान दो फ्लेवर वाली हम Barfi बनाएंगे इस वीडियो में। बहुत ही सस्ती और बहुत ही जल्दी बनने वाली ये Recipe है। आप इसे घर में रखे सिर्फ दो तीन चीज़ों से ही बना के रेडी कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी होती है खाने में और सॉफ्ट तो आप देख ही सकते हैं कितना है। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। सबसे पहले इस Barfi को बनाने के लिए हमें एक पैन चाहिए होगा जिसके अंदर हमें डालना है आधा कप घी। घी मैंने लिया है यहाँ पे, अगर ग्राम में बताऊँ तो 125 ग्राम है। और इसे थोड़ा सा गर्म होने देंगे। जैसे ये थोड़ा सा मेल्ट होके गर्म हो जाएगा, इसके अंदर हम डाल देंगे एक कप भर के मैदा। मैदा मैंने यहाँ पे 180 ग्राम लिया है, मतलब एक कप में 180 ग्राम आता है, तो मतलब एक कप मैंने यहाँ पे लिया है। और जो घी था वो मैंने आपको बता ही दिया है कि मैदा जितना भी आप यूज़ करें उससे थोड़ा सा कम ही रखना है। हलवाई तो जितना बेसन होता है या फिर जितना मैदा होता है उतना ही घी का यूज़ करते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे कम डाला है, काफ़ी कम डाला है। आप चाहो तो और कम कर सकते हो, लेकिन आप देख सकते हो कि मैंने कम डाला है और ये काफ़ी सूखा सूखा लग रहा है। जैसे जैसे हम इसको भूनते जाएंगे और ये भुनना स्टार्ट होगा जब, तो ये घी छोड़ना स्टार्ट कर देगा। देखिए हल्का हल्का इसने घी भी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। मुझे इसको एक मिनट हो चुके हैं चलाते हुए, और जैसे जैसे हम दो तीन मिनट तक इसको भूनेंगे तो इसका काफ़ी सारा घी निकलना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए, इसका हमें कोई बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है इसका, क्योंकि हमें इसे ब्राउन नहीं करना है, बिल्कुल वाइट ही रखना है। तो इसीलिए हमें हल्का सा इसको भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं। देखिए हल्का सा जैसे ही गोल्डन ब्राउन होना स्टार्ट हो तो हम गैस को बंद कर देंगे। देखिए थोड़ा सा ये बिल्कुल भून गया है और घी छोड़ दिया है इसने काफ़ी सारा। अगर इसे चेक करना हो तो थोड़ा सा हाथ में पानी लगा के इसके ऊपर ऐसे छिड़केंगे तो ऐसे छन छन करने की आवाज़ आएगी, तो इसका मतलब है कि जो हमारा मैदा है ये बिल्कुल अच्छे से भून गया है। तो ये बिल्कुल अच्छे से भुन गया है। गैस तो मैंने बंद ही कर दिया था, इसको साइड में रखते हैं थोड़ी देर के लिए। अब इसी गैस पे हम दूसरे पैन में इसके लिए बनाएंगे शुगर सिरप, मतलब कि चाशनी बनाएंगे। यहाँ पे हमने एक कप चीनी लिया है। जितना हम मैदा यूज़ कर रहे हैं ना उतना ही चीनी हमें डालना है, हलवाई तो ज़्यादा ही डालते हैं। और आधा कप हम इसके अंदर डालेंगे पानी, मतलब एक कप चीनी आधा कप पानी डाल के एक बार अच्छे से इसको उबाल लेना है। जैसे ही आप इसको एक बार उबल जाएगा, जैसे ही एक बार इसमें उबाल आएगा, उसके बाद एक मिनट और उबलने देना है ताकि इस जो चाशनी है इसके अंदर तार वाली चाशनी बन जाए, मतलब कि एक तार बन जाए इस चाशनी में। तब तक हमें इसको उबालना है जब तक कि ये तार ना बन जाए। तो बस एक या डेढ़ मिनट ही इसको उबालना पड़ेगा, उसके बाद ये तार वाली चाशनी बन के रेडी हो जाएगी। अब इसको हम चेक करते हैं, एक मिनट हो चुके हैं उबलते हुए और ऐसी हल्की सी तार जब बनने लग जाए तो इसका मतलब रेडी है। तो बस गैस को कर देते हैं बंद, और जैसे ही तार वाली चाशनी बन जाए ना, गैस बंद कर देना। उसके बाद से गैस ऑन नहीं करना है, बस बिल्कुल भी गैस ऑन नहीं करना है, बंद रखना है। और ये जो चाशनी है ये हम इसके अंदर डाल देंगे सारा। ये देखिए ये जो चाशनी है इसको डाल के इसके अंदर हम मिक्स कर देंगे और गैस बिल्कुल बंद रखना है। देख सकते हो गैस बिल्कुल बंद है। अब हमें सिर्फ इसको मिक्स करते हुए ठंडा करना है, क्योंकि जैसे जैसे हम इसको मिक्स करते हुए ठंडा करते जाएंगे ये अपने आप ही टाइट होके डो की तरह बनता जाएगा, मतलब कि ये बिल्कुल थिक और बिल्कुल गाढ़ा होता जाएगा जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा। लेकिन ये गाढ़ा तभी होगा जब आप एक तार वाली चाशनी रखेंगे, मतलब अगर चाशनी पतली है तो ये लिक्विड ही रहेगा, आप इसे कितना मर्जी ठंडा कर लेंगे तब भी लिक्विड ही रहेगा। तो मेक श्योर कि चाशनी जो है वो तार वाली हो। अब थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल देंगे और उसके बाद मिक्स कर देंगे। अब इसे हम लगातार चलाते हुए ठंडा करेंगे और अगर आप इसके अंदर जैसे कोई फ्लेवर चेंज करना चाहते हैं, कलर चेंज करना चाहते हैं, तो आप इसके अंदर कोई भी फ्लेवर या कलर जो भी आप डालना चाहें इसके अंदर आप डाल सकते हैं। जैसे मान लो कि हमें दो फ्लेवर में बनाना है तो हमें इसको आधा आधा करके दो पार्ट्स में करना होगा। तो फिर एक में हम कलर डालेंगे, एक में हम बिल्कुल वाइट ही रहने देंगे। तो यहाँ पे मैंने दो पार्ट्स में इसको कर लिया है, एक को हमने साइड में रख दिया और एक को हमने यहाँ पे रखा है। गैस ऑन नहीं करना, गैस बंद ही रहेगा। उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा हम कोई भी फ्लेवर डालेंगे, जैसे आप रोज़ वाटर या फिर रोज़ एसेंस डाल सकते हो, रोज़ वाला थोड़ा सा कलर डाल सकते हो, या फिर ग्रीन कलर या फिर पिस्ता एसेंस वगैरह डाल सकते हो। मतलब कोई भी फ्लेवर आप इसके अंदर डाल के चेंज कर सकते हो। जैसे आप कोई क्रश का यूज़ कर सकते हो, जो फ्रूट क्रश मार्केट में मिलता है ना, उसका आप यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद जो भी आप इसके अंदर फ्लेवर डाल रहे हो वही आपने कलर इसके अंदर डाल देना है। जैसे अगर आपने कीवी वाला फ्लेवर बनाना है तो कीवी वाला जो क्रश होता है उसका यूज़ करें, और कीवी ग्रीन कलर का होता है तो ग्रीन food कलर थोड़ा सा डाल दें तो ऐसा बन जाएगा। मैंने यहाँ पे रेड food कलर डाला है, मतलब कि पिंक है ये। अब इसको थोड़ा सा ठंडा करना है मिक्स करने के बाद। अब जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा, मैंने आपको बताया कि ये एकदम डो की तरह बनने लग जाएगा, मतलब गाढ़ा होता जाएगा। अभी देखिए ये पैन में और स्पैचुला में चिपक रहा है ना, लेकिन जैसे जैसे और ये ठंडा होगा ये ना तो स्पैचुला में चिपकेगा और ना ही ये पैन में चिपकेगा। तो चलिए अभी हम इसको थोड़ा सा और ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं, और पंखा ऑन है तो ये जल्दी ठंडा हो जाएगा। तब तक के लिए हम इस तरह का कोई केक टिन या फिर कोई ट्रे, कोई भी थाली वगैरह हम इस तरह से ऑयल से ग्रीस करके बटर पेपर लगा के उसको रेडी कर लेंगे ताकि हम इसके अंदर सेट कर सकें। तो ये देखिए अब इसे इसे थोड़ा सा और ठंडा कर लिया है। अब जब इतना टाइट हो जाए, मतलब कि ऐसे डो जैसा हो जाए, तब एक किसी भी ट्रे में, थाली में आपने डाल देना है इसको। ये देखिए इस तरह से। अब ये देखिए मैंने आपको बताया था ना, जब ये ठंडा हो जाएगा तो चिपकेगा नहीं। देखिए अब ये बिल्कुल नहीं चिपक रहा, ना तो स्पैचुला में चिपक रहा है और ना ही ये हाथ में चिपकेगा। तो इसका मतलब है कि रेडी है। अगर ये ठंडा होने के बाद ऐसे डो जैसा ना बने तो इसका मतलब है कि बर्फ़ी सही नहीं है। उसको आप गर्म करके थोड़ा सा गैस पे और पका लें दो तीन मिनट के लिए, तो बिल्कुल सही हो जाएगी बर्फ़ी। ये देखिए एक लेयर हमने इस तरह से इसके नीचे की तरफ हमने सेट कर दिया है। अब ये जो दूसरा वाला हमने रखा था इसको मैंने अभी पंखे के नीचे नहीं रखा था, इसलिए अभी ये ठंडा नहीं हुआ। इसको थोड़ा सा अब हम ठंडा करेंगे। अब थोड़ा सा इसको चलाते हुए ऐसे ही ठंडा हम इसको भी कर लेंगे और दोनों को ठंडा करने के बाद फिर हम इसको लेयर बाय लेयर सेट कर देंगे। एक को तो मैंने लेयर बाय लेयर सेट कर दिया है, अब इसको भी हम इसके ऊपर एक लेयरिंग के हिसाब से सेट कर देंगे। बस थोड़ा सा ठंडा जब ये हो जाए तब इसके ऊपर एक लेयर इसका बना देंगे। ये देखिए इस तरह से।
अभी ये जो नीचे हमने वाइट वाला लेयर रखा था वो जब थोड़ा सा टाइट हो चुका होगा, मतलब कि पहले तो हमने उसको पंखे के नीचे रखा था तो इसलिए वो इस पिंक वाले से जल्दी टाइट हो गया, तो अब ये जो पिंक वाला है इसके ऊपर बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएगा। अब इसको दो तीन घंटे के लिए या फिर एक घंटे के लिए रख सकते हैं। तो दो घंटे के बाद हम जब इसको कटिंग करेंगे तो ये बिल्कुल सेट हो चुका होगा और एक घंटे दो घंटे के बाद भी आप जब मर्जी इसको कट कर सकते हैं। ये देखिए इसने साइड छोड़ दिया है अपने आप ही। आप चाहो तो टैप टैप करके साइड इसका रिमूव कर सकते हो और उसके बाद पलट देंगे, इस तरह से निकल के आ जाएगा। बटर पेपर को हटा देंगे और इसको हम सीधा करेंगे और इसकी कटिंग करेंगे। जैसे भी आप इसको कट करना चाहो वैसे कट कर सकते हो।
अगर
इसके पीसेस आपने क्लीन रखना है बिल्कुल मार्केट के जैसे, तो फिर आप इसका साइड भी कटिंग कर सकते हो, न तो आप इसका साइड रहने दो। थोड़ा सा मैंने चांदी का वर्क लगाया है, उसके बाद इसका साइड जो है वो मैं काट के निकाल दूंगा, क्योंकि हमें जो इसके पीसेस है वो बिल्कुल क्लीन और परफेक्ट मार्केट जैसे चाहिए, तो इसीलिए साइड वाला पार्ट काट के हम इसका निकाल देंगे। अब उसके बाद इसको हम पीसेस में कट कर लेंगे। जो भी साइज़ के पीस आप इसको बनाना चाहें वैसे आप इसको बना सकते हैं। जो भी आप स्क्वायर में कट करना चाहें या फिर इसको लंबा रखना चाहें, थोड़े पीसेस इसको लंबे लंबे रखना चाहें, जैसे भी आप रखना चाहेंगे या फिर जैसे भी आप इसको कट करना चाहें वैसे आप इस तरह से पतले पतले भी कट कर सकते हैं। ये लास्ट वाला पीस है। अब इसको मैं तोड़ के दिखाता हूँ। देखिए कितना सॉफ्ट और कितना परफेक्ट लग रहा है ना देखने में, कितना सॉफ्ट है ये देखिए। और बिल्कुल इसकी डबल लेयर तो और भी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो आप इस रेसिपी को बहुत ही आसानी से, जल्दी और बहुत ही कम सामान से घर में बना के रेडी कर सकते हैं। इसके अंदर हमने कोई दूध और मावा का या फिर मिल्क पाउडर का यूज़ नहीं किया है। आप चाहो तो मिल्क पाउडर का यूज़ कर सकते हैं, टेस्ट थोड़ा और बढ़ जाएगा। Thank you so much.
तो दोस्तों कैसी लगी आप सभी को वीडियो? अगर कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बगल में घंटी वाला बटन है ना उसको भी जरूर दबा लेना, ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस मिलती रहे और आगे भी मैं अपलोड करता रहूंगा video. Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.